हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel mobile care clinic पे। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ Redmi Note 10 Pro Max, जिसमें system UI not responding का प्रॉब्लम है। ठीक है, ये देखिए दोस्तों स्क्रीन पे ये है, ये प्रॉब्लम है। तो आज हम लोग इसको रिपेयर करने वाले हैं, तो बने रहिए दोस्तों चैनल पे और वीडियो के एंड तक देखिएगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। ठीक है, तो ये हमारा मोबाइल कम्प्लीटली ऑन है। देखिए ये अभी भी कंपनी का सील्ड लगा हुआ है। तो चलिए इसको जल्दी जल्दी से इसको ओपन करते हैं। ये देखिए मैंने सारे स्क्रू इसको जो है सारे स्क्रू को मैंने खोल लिया है। अब इसको एक साइड कर देते हैं ताकि कोई भी स्क्रू इधर उधर ना हो जाए। दोस्तों आजकल एम आई का जो जो भी इस समय नया नया सेट आ रहा है, जितना भी लेटेस्ट सेट आ रहा है, सब में कोई ना कोई प्रॉब्लम ऐसे आ ही जा रही है बराबर से। किसी में system U I not not responding का प्रॉब्लम होता है, तो किसी में टच वगैरह नॉट वर्किंग का प्रॉब्लम होता है, किसी में कैमरा नॉट वर्किंग का प्रॉब्लम होता है। तो ये सारे प्रॉब्लम आते रहते हैं दोस्तों। तो खैर आने भी चाहिए, है कि नहीं, आने चाहिए ताकि हम लोग भी तो बैठे हुए हैं यहाँ मार्केट में काम करने के लिए। प्रॉब्लम नहीं आएगा तो फिर हम लोगों का काम कैसे चलेगा, है ना। तो चलिए देख देखते रहिए। देखिए ये हम मैंने मोबाइल को पीछे का जो बैक बैक पैनल होता है और जो रिंग होती है उसको मैंने बाहर निकाल लिया है। अब ये देखिए इसका जो ये कनेक्टर है ये भी सील्ड हुआ है, इसको भी हम लोग बाहर निकालेंगे, डिस्कनेक्ट करेंगे। ये फ्लेक्स है, एलसीडी फ्लेक्स है और बैटरी फ्लेक्स है। ये देखिए ऊपर से जो ये ऊपर ईयर स्पीकर है, यहाँ भी ऐसे टेप लगा हुआ है। ये भी अभी मोबाइल जस्ट पहली बार ओपन हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे नेटवर्क वायर है, इसको निकालेंगे। इसके बाद मदरबोर्ड को मोबाइल से बाहर करेंगे। ये देखिए मैंने इसको बाहर कर लिया है। ये देखिए एकदम बिल्कुल भी अनटच है, कहीं से कोई भी छेड़ा हुआ नहीं है, बिल्कुल फ्रेश बोर्ड है। आज हम लोग इसको रिपेयर करेंगे, लाइव रिपेयर करूँगा दोस्तों, और आप लोगों को मैं दिखाऊंगा कि कैसे मैंने इसको रिपेयर किया स्टेप बाय स्टेप। आप लोग वीडियो पे बने रहिए और वीडियो को पूरा देखिएगा।
ये जितने भी सारे कैमरे हैं इसको एक साइड कर देते हैं ताकि कोई भी डस्ट वगैरह ना लग जाए, जिससे कैमरा ब्लर हो जाता है। और चलिए चलते हैं मदरबोर्ड पे। और इसका ये जो शील्ड लगा हुआ है आईसी के ऊपर, इस शील्ड को निकालते हैं। और इसका जो शील्ड है इसको साइड से थोड़ा कटिंग भी करना पड़ेगा ताकि सीपीयू अच्छे से हीटिंग हो और अच्छे से निकले और अच्छे से लगा सकूँ, इसलिए इस शील्ड को साइड से निकालना पड़ेगा। और इसके बाद इस पर जो है हीट सिंक टेप भी लगा लेना चाहिए, जिससे जो इसका ई एम एम सी होता है या यू एफ एस जो भी बोल दो, तो उस पर हीट ना पड़े, ताकि काम बढ़ जाता है उससे ना। ठीक है, तो देखिए ये साइड से ग्लू कटिंग करना है। हालांकि इसमें बहुत सारा ग्लू लगा हुआ नहीं है, साइड से एक कंपोनेंट से जुड़ा हुआ था, मैंने उसको अलग कर लिया है। और अब बारी आती है हम लोग सीपीयू को हीटिंग करेंगे और साइड से थोड़ा सा ब्लेड डाल के ये सीपीयू को बस पलट देंगे, बिल्कुल आसानी से निकल जाता है सीपीयू। लेकिन दोस्तों हीटिंग का बहुत ज़्यादा ध्यान देना है और ये भी ध्यान देना है कि साइड में किसी और कंपोनेंट पे, किसी और आईसी वगैरह पे हीट ना पड़े। ठीक है, ये देखिए मैंने इसका जो ये सीपीयू है, सीपीयू को मैंने बाहर निकाल लिया है और ये पूरी तरह से पेस्टेड है, ब्लैक पेस्ट लगा हुआ है इस पर। इसी तरह जिस तरह आईसी पे पेस्ट लगा हुआ है, इसी तरह मदरबोर्ड पे भी पेस्ट लगा हुआ है। तो इसको हम लोग पीपीडी और थोड़ा सा पेस्ट डाल के इसको अच्छे से क्लीन करेंगे और मदरबोर्ड को अच्छी तरह से क्लीन करेंगे। ये देखिए बिल्कुल ही अच्छी तरह से क्लीन हो गया है। अब बारी आती है सीपीयू को क्लीन करने की। तो ये देखिए ये हमारा सीपीयू है, इसको हम लोग क्लीन करेंगे। सेम प्रोसेस है दोस्तों, जैसे पीपीडी और थोड़ा सा पेस्ट डाल के सोल्डरिंग आयरन से इस पर जितनी सारी बॉल्स है, सारी बॉल्स को हम लोग अच्छी तरह से मेल्ट करेंगे और उसके बाद क्लीन करेंगे। दोस्तों आप चाहें तो इसको ब्लेड से भी क्लीन कर सकते हैं या फिर आप सोल्डरिंग आयरन से क्लीन कर लीजिए, जैसे आपको बेहतर समझ में आ रहा है आप वैसे काम करिए, लेकिन काम बहुत ही सावधानी से और बहुत ही इत्मीनान से करना है, बिल्कुल भी घबराना नहीं है, बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता काम करिए दोस्तों। और जितना सफाई से आप काम करेंगे उतना अच्छा आपको प्रॉब्लम दिखेगा, उतना अच्छे से आप सॉल्व कर पाएंगे, इस बात का ख्याल रखिएगा। ये देखिए हमारा आईसी अच्छी तरह से क्लीन हो गया है। अब इसको हम लोग रिबॉल करेंगे। रिबॉलिंग का वही सेम प्रोसेस जैसे मैं बोलते रहता हूँ हमेशा कि पीपीडी को बहुत ज़्यादा ज़ोर लगा के नहीं घिसना है, हल्के हल्के हाथ से घिसना है ताकि कहीं भी एक्स्ट्रा पीपीडी फिल ना हो जाए, जिससे बॉल बड़ी छोटी हो जाती है। और फिर लास्ट में हमको जब सीपीयू बिठाना होता है तो फिर सीपीयू सही से बैठता नहीं है और सेट हमारा ऑन नहीं होता है। तो ये छोटी छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स है, इसको आप लोग बहुत ध्यान से देखिए और इसको अप्लाई करिए।
ये देखिए हमारा जो ये सीपीयू है ये रिबॉल हो चुका है और इसको अब हम लोग थोड़ा थिनर डाल के इसको क्लीन करेंगे। <clears throat> ये देखिए क्लीन कर लिया मैंने और कितना अच्छे से रिबॉल हुआ है, बिल्कुल सारी बॉल एकदम परफेक्ट। और अब बारी आती है इसको वापस से मदरबोर्ड पे असेंबल करने की। असेंबल करने में वही सेम प्रोसेस, थोड़ा सा पेस्ट डाल के इसको इस तरह उंगली से कर लेंगे। अब सीपीयू को वापस से बोर्ड पे रख के अच्छे से फिक्स करेंगे। देखिए इस तरह से सीपीयू को रख लेंगे, उसके बाद चिमटी से चेक करेंगे इसको, ठीक है। अब इसके बाद उसके बाद फिर हीटिंग करके अपना जो है जो भी सीपीयू है जैसे जिस तरह से बैठा हुआ तो उसी तरह से वापस से इसको फिक्स करेंगे। दोस्तों ये सारी प्रॉब्लम जो भी आती है, जैसे सीपीयू जो नॉट रिस्पॉन्डिंग और जो भी टच नहीं काम करना और कैमरा नहीं काम करना, तो ये ये सब ये जो भी सारी प्रॉब्लम होती है ये सारा जो है सीपीयू के बैड वेल्डिंग की वजह से होती है। खैर मैंने इसको जो है सीपीयू को बोर्ड पे फिक्स कर दिया है और बोर्ड भी ठंडा हो गया है। तो चलिए इसका जो हीट सिंक वाला टेप है इसको रिमूव करते हैं यहाँ से, और इसको भी अच्छी तरह से रिमूव करना है, कहीं भी कोई भी थोड़ा सा भी टुकड़ा इसका हीट सिंक टेप का लगा ना रह जाए, जो कहीं किसी कंपोनेंट पे टच करेगा तो वो शॉर्ट करेगा। इसको भी बारीकी से क्लीन करना है, देखना है कहीं पे कुछ छूट ना जाए। ये देखिए थोड़ा थोड़ा टुकड़ा भी रह जाता है। <clears throat> तो मैंने सीपीयू को तो फिक्स कर दिया है। अब चलिए बारी आती है इसको वापस से मोबाइल पे फिक्स करते हैं और चेक करते हैं हमारा मोबाइल में जो system UI not responding का जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ कि नहीं। तो दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को subscribe करिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारी आने वाली जो भी नई वीडियो होगी उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को बराबर मिलता रहेगा। ये देखिए दोस्तों हमारा मोबाइल कम्प्लीटली ऑन हो गया है, चार्जिंग का सिंबल आ गया है। अब इसको हम लोग पावर स्विच करके ऑन करेंगे। ये देखिए हमारा मोबाइल ऑन हो रहा है, एम आई का लोगो आ गया है, नीचे एंड्रॉयड पावर बाय एंड्रॉयड ये शो कर रहा है। अब इसके आगे फिर देखते हैं आगे बढ़ता है कि स्टक होता है लोगो पे। तो ये देखिए हमारा मोबाइल एम आई के लोगो पे नीचे डॉट भी चल रहा है। ये देखिए हमारा जो system UI not responding का जो प्रॉब्लम था वो कम्प्लीटली सॉल्व हो चुका है और हमारा मोबाइल कम्प्लीटली ऑन हो गया है। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में और किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए तब तक के लिए धन्यवाद, और क्या बोल सकता हूँ, ठीक है। चलिए आप लोग देखते रहिए और सीखते रहिए और दुआएं दीजिएगा, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद।